Hello everyone, welcome to study education तो ये जो बैड नियूस बन सकती है सबी CA final वाले students ले जो भी November 24 में exemption देना चाहते है तो जैसा कि आपको पता है कि आपको exemption से पहले जो है advanced ICTSS complete कर लेना होता था लेकिन अब आपका जो है self-paced online module भी है तो वो भी आपको complete करना पड़ता है before examination जाते है obviously इससे पहले ही आपकी exam form filling process start हो जाएगा तो आप exam form तो easily fill कर सकते है provisional basis में उसके बाद आपके test होगा तो इससे आपको ज़रूर clear कर लिजेगा जिससे आप examination में appear करें और आपका result भी declare कर दिया जाए मना बाद में यह होगा कि आप examination में बाद में जाके bad news ही बन जाएगा आपके लिए कि आपने जो अपना module test जो है clear नहीं करा 15th October 24 अगर अपसी यह final number 24 में examination देना चाहते है और जिनोंने अभी complete कर लिया है माल लिजे पिछले कुछ time में जो test हुए थे उसमें complete कर लिया है तो comment box में जरूर लिखके बताएगा कि आपने complete कर लिया है